हेलो दोस्तों, वेलकम बैक माय चैनल. देखिए, अब हम कटिंग्स ग्रो करने का बहुत ही अच्छा टाइम चल रहा है और ये मैं कनेर की कटिंग लगाने जा रही हूँ और बहुत ही इजी मेथड से बताऊँगी। और कनेर की कटिंग तो बहुत ही जल्दी ग्रो होती है, अगर इसे थोड़ा सा और अच्छे तरीके से लगाया जाए तो बहुत ही अच्छी ग्रोथ निकल के आती है रूट्स की और इसकी ब्रांच की। तो देखिए, मैं आज इसमें लगाऊँगी बालू में, जो नदी की रेत होती है। अगर हम इसमें कोई भी कटिंग लगाते हैं तो हंड्रेड परसेंट हमारी कटिंग ग्रो होती ही है। और देखिए, आज मैं इसी में कटिंग लगाऊँगी और इसी में ये जो कप है इनमें मैं लगा लूँगी बालू भर के, तब मैं लगाऊँगी। और हमें आ, कोई भी ब्रांच ऐसी होनी चाहिए, एकदम मैच्योर ब्रांच होनी चाहिए, तब बहुत अच्छे से रूट्स निकल के आती हैं। और ये पूरा वीडियो मैं अपडेट के साथ दिखाऊंगी, प्लीज़ वीडियो पूरा देखना। और देखिए, कुछ कटिंग मैंने काट ली है और इसमें मैं बालू में रख दूँगी, डाल दूँगी एक एक दो दो नोड एरिया। और देखिए, मैंने रूटिंग हार्मोन्स नहीं लगाया है, सिर्फ ऐसे ही मैं कटिंग लगा दे रही हूँ। कटिंग बस हमारी हिलनी नहीं चाहिए ये कनेर प्लांट की। कटिंग तो कोई भी हो लेकिन हिलनी नहीं चाहिए, हिलेगी नहीं तो सौ प्रतिशत उसके ग्रो होने के चांस है। ड्रेनेज होल अच्छा होना चाहिए और रिवर सैंड में लगाओगे तो बहुत ही अच्छा, एक रूटिंग हार्मोन्स की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बहुत अच्छे से ग्रो होगी। तो देखिए, इस तरीके का कुछ इस पर फूल था। और मैं लास्ट तक वीडियो में बने रही है, मैं रूट्स के साथ आपको दिखाने वाली हूँ इसकी कितनी अच्छी रूट्स डेवलप हुई हैं। देखिए, कटिंग हमारी हिले ना और पानी हमें बार बार ऊपर से ना डालना पड़े, तो मैं इसी में पानी डाल दूँगी। और हम देखिए जल्दी रूट्स के लिए इसमें पॉलीथीन से कवर करूँगी। अगर डायरेक्ट खुले में भी रख देंगे तो थोड़ा लेट में कटिंग चलेगी। तो देखिए, आ गई हूँ मैं आठ दिन बाद और देखिए कितना अच्छे से इसमें ग्रोथ मेरे को बाहर से दिख रही है और आपको भी मैं दिखा देती हूँ, बहुत अच्छे से इसमें ग्रोथ हुई है। अगर इसी इस मेथड से आप कटिंग लगाते हो, किसी और की भी इस मेथड से कटिंग लगाते हो पॉलीथीन से कवर करके, तो कटिंग हंड्रेड वन परसेंट ग्रो होगी। और थोड़ा उसको हिलने डुलने का ध्यान रखना चाहिए कि पॉलीथीन हमारी टच ना होनी चाहिए कटिंग से। उसके लिए आप लकड़ियाँ भी लगा सकते हो, जो मैं अभी दिखाऊंगी अभी आगे वीडियो में। देखिए, बहुत अच्छे से ग्रो हो गई है। तो देखिए, कुछ और मैं चार पाँच दिन बाद फिर से आई थी इसके पास। तो देखिए, मैंने ये कटिंग के आसपास लकड़ियाँ लगा दी थी, क्योंकि हमारी कटिंग हिलेगी, जैसे ये पत्तियाँ ग्रो होंगी तो उससे पॉलीथीन से टच होगी तो हमारी कटिंग हिलेगी तो ख़राब होने के चांस बढ़ जाते हैं। तो ये कनेर प्लांट की तो बहुत ही इजी टू ग्रो होती है। मैंने बहुत ही ईजी मेथड से आपको ये बताया है। और चलिए, फाइनली हमारा रिजल्ट देखने का टाइम आ गया है। तो मैं निकाल लेती हूँ इसमें। और बालू अगर सूखी होती तो उसमें नहीं निकालना चाहिए, अगर सूख गई है अगर बालू मिट्टी जो हम इसमें से कप में से निकाल रही हूँ मैं, तो मैंने इसमें से थोड़ा सा पानी डाल लिया था ताकि बंधी हुई मिट्टी हमारी निकल के आए। तो ऐसे ही मैं इसमें रख दूँगी। देखिए, ऐसे आराम से निकाल लेना है हमें। और ये इसमें कटिंग्स में दस पंद्रह दिन में रूट्स डेवलप हो जाती हैं। और देखिए, मेरी बहुत अच्छे से रूट्स निकल के आई हैं, आप देख भी सकते हो। और ऊपर जितना ऊपर ग्रोथ हुई है उतना नीचे भी हुई है। तो बताना वीडियो कैसा लगा है। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब करें। मेरी छोटी सी इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी है। और इस टाइम पे आप कटिंग कोई भी लगा लो, हक हंड्रेड परसेंट ग्रो होगी। अप्रैल तक आप कोई भी कटिंग लगा सकते हो, इतना मौसम में गर्मी नहीं आती। और ये जो टाइम चल रहा है परमानेंट प्लांट की कटिंग लगाने का बहुत ही अच्छा टाइम चल रहा है, समर सीजन चल रहा है। तो बताना कैसा लगा है। और मैं ऐसे ही रख दूंगी और ऐसे ही मैंने काफ़ी सारे अपने प्लांट कर लिए हैं, आप भी कर लीजिए जल्दी से, अभी कुछ वो नहीं है, काफ़ी सारे प्लांट की आप परमानेंट प्लांट की कटिंग लगा सकते हैं। और इस वाले जो पॉलीथिन वाले और बालू से जो आप लगाओगे इस वाले मेथड से, तो कटिंग आपकी हंड्रेड वन परसेंट ग्रो होने के चांस हैं। तो चलती हूँ, bye bye, take care, happy gardening.